हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम द्विसंकर क्रॉस या Dihybrid Cross के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही मेंडल के स्वतंत्र अपव्यूहन नियम को भी समझेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जब दो जोड़ी विपर्यायी लक्षणों के मध्य क्रॉस किया जाता है तो उसे द्विसंकर क्रॉस कहते हैं। उदाहरण के रूप में देखिए तो मटर का ऐसा पौधा लेते हैं जिसका बीज होगा गोल और साथ ही साथ उसका रंग होगा पीला, और दूसरा मटर का पौधा लेते हैं जिसका जो बीज होगा वो थोड़ा सा सिकुड़ा हुआ अर्थात झुर्रीदार होगा और उसका रंग हरा होगा। ऐसे पौधे के मध्य क्रॉस कराते हैं तो ये द्विसंकर क्रॉस का उदाहरण होगा। गोल झुर्रीदार पर प्रभावी होगा, इसी तरीके से पीला हरे पर प्रभावी होगा। अर्थात गोल एवं पीला प्रभावी लक्षण है और झुर्रीदार और हरा अप्रभावी लक्षण है। आगे देखिए, इस गोल वाले का जो कारक होगा, इस कारक को हम कैपिटल आर से दर्शाएंगे। उसी तरीके से पीला का जो कारक होगा उसको कैपिटल वाई से दर्शाएंगे। ये अप्रभावी लक्षण है इसलिए इनको इस, इसका स्मॉल फॉर्म के रूप में दर्शाएंगे, small R small R small Y small Y. यहाँ जब इसमें युग्मक बनता है तो ये दोनों एक एक आएंगे, अर्थात यदि देखेंगे हम लोग तो ये आर बारी बारी से इस दोनों से जुड़ेगा, उसी तरीके से आर भी दोनों से जुड़ेगा, तो चार प्र-, चार युग्मक बनेंगे और वो चारों एक ही प्रकार के होंगे, इसलिए मैं सिर्फ यहाँ पे एक को लिख दिया। इसी तरीके से इसमें से भी जब युग्मक का निर्माण होगा तो चार युग्मक बनेंगे, लेकिन सब एक ही प्रकार के होंगे, इसलिए हम लोग इसको भी एक ही लिख देते हैं। अब इनके बीच यदि क्रॉस होता है, ये दोनों आकर के मिलेंगे दोनों युग्मक, तो यहाँ पे पहले पीढ़ी में हमको जो संतति मिलेगा या जो बीज प्राप्त होगा उसके genotype capital R small R और कैपिटल वाई स्मॉल वाई होंगे। इसमें देखिए ये कैपिटल आर है मतलब प्रभावी है, और कैपिटल वाई भी है, ये भी प्रभावी है, तो इसका जो, अ, लक्षण होगा वो हो जाएगा गोल व पीला, लेकिन शुद्ध नहीं है क्योंकि दोनों कैपिटल आर और कैपिटल वाई नहीं है, इसलिए इसके आगे हम लोग लगा देंगे संकर गोल व पीला। ये हो गया युग्मक और ये हो गया एफ वन पीढ़ी। अब एफ टू पीढ़ी के लिए इनके बीच में स्वपरागण होने देते हैं, अर्थात एक साइड ये हो जाएगा मेल के रूप में, ये मान लीजिए मेल बना दिए, और इधर दूसरे साइड फिर यही हो जाएगा फीमेल के रूप में, ये फीमेल हो गया। इनके बीच में यदि स्वपरागण करते हैं तो इसमें टोटल चार प्रकार के युग्मक बनेंगे।
ये देखिए, इसको बनाने का सरल तरीका है कि आप इस तरीके से हम कर सकते हैं। इस आर के साथ बारी बारी से पहले इस वाई को और इस वाई को, तो ये हो गया आर और कैपिटल वाई, दूसरे में हो गया आर और स्मॉल वाई। फिर इस आर के पास आइए, इससे बारी बारी से दोनों को कर दीजिए, तो यहाँ हो गया स्मॉल आर कैपिटल वाई और स्मॉल आर स्मॉल वाई। इस तरीके से इसमें चार युग्मक का निर्माण होगा। इसमें भी चार युग्मक बनेंगे, कैपिटल आर कैपिटल वाई, दूसरे में कैपिटल आर स्मॉल वाई, तीसरे में स्मॉल आर कैपिटल वाई और चौथे में स्मॉल आर स्मॉल वाई। अब इनको आपस में यदि क्रॉस कराना है तो उसके लिए यहाँ पे चेकर बोर्ड या जिसको कि पुनेट स्क्वायर कहते हैं, उसकी सहायता से इन सभी युग्मकों को आपस में मिलाएंगे। तो आइए देखते हैं किस प्रकार से बनेगा चेकर बोर्ड। उसके लिए हम सबसे पहले चार चार डिब्बे का दोनों साइड से बॉक्स बना लेंगे। ये टोटल सोलह हो गए। ऊपर हम ये युग्मक को लिखने के लिए बना दिए हैं। एक साइड मेल को लिख देते हैं और एक साइड फीमेल को लिख देते हैं। मान लीजिए इधर हो गया मेल, इधर हो गया फीमेल। इसके युग्मकों को यदि लिखते हैं हम लोग तो यहाँ पे आ जाएगा कैपिटल आर कैपिटल वाई, दूसरे में आ जाएगा कैपिटल आर स्मॉल वाई, तीसरे में आ जाएगा स्मॉल आर कैपिटल वाई और चौथे में स्मॉल आर स्मॉल वाई. इसी तरीके से जो फीमेल के गैमिट हैं उसको इधर लिख देंगे तो यहाँ हो जाएगा capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई. इनको मिलाना कैसे है देखिए, ये डिब्बा में इन दोनों से जो युग्मक है वो आकर के मिलेंगे तो यहाँ पे जो बनेगा capital R capital R capital Y capital Y, यहाँ पर भी सेम ही होगा कैपिटल आर कैपिटल आर और ये हो गया कैपिटल वाई, यहाँ से आएगा स्मॉल वाई। ऐसे करके लिखते जाएंगे। यहाँ से कैपिटल आर तो ये स्मॉल आर है, कैपिटल वाई कैपिटल वाई और लास्ट वाले में capital R small R capital Y और स्मॉल वाई। ऐसे देखते हुए आप आसानी से लिखते जाएंगे। चाहे तो इस तीनों को इधर भी लिख सकते हैं क्योंकि सेम इस लाइन में भी बनता है यही। तो यहाँ से हम लिख लेंगे इसको capital R capital R capital Y small Y, यहाँ पे हो जाएगा capital R small R capital Y capital Y और यहाँ पे हो जाएगा capital R small R capital Y और स्मॉल वाई। आगे वाले में आइए, इसमें दोनों कैपिटल आर और स्मॉल वाई, इस वाले में capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, यहाँ पे capital R small R small Y और स्मॉल वाई।
इसी तरीके से इस दोनों डिब्बे में भी इन दोनों को लिख सकते हैं या फिर आप यहाँ से देख करके भी लिख सकते हैं। तो इस तरीके से इसको capital R small R, capital Y small Y और इसमें हो जाएगा कैपिटल आर स्मॉल आर और दोनों स्मॉल वाई। आगे इस वाले में देखिए दोनों स्मॉल आर हैं और दोनों कैपिटल वाई हैं। इस वाले में दोनों स्मॉल आर आएंगे और एक कैपिटल वाई एक स्मॉल वाई। इसको यहाँ भी लिख सकते हैं या फिर यहाँ से देख करके लिख लीजिए। ये हो गया कैपिटल वाई और स्मॉल वाई। लास्ट वाले में चारों स्मॉल आर रहेंगे और स्मॉल वाई रहेंगे। अब इनके लक्षण हम लिखेंगे तो लक्षण में देखिए क्या क्या होगा। ये वाला एक भी कैपिटल आर है मतलब ये प्रभावी है, गोल को दिखाएगा। एक भी कैपिटल वाई है मतलब वो पीले को दिखाएगा। उसके आधार पे देखते जाइए इसमें इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, ये लिखाएगा गोल और पीला, दोनों कैपिटल हैं तो ये हो गया गोल पीला। इस वाले में लिख सकते हैं हम लोग, ये भी एक कैपिटल वाई आ गया है इसलिए गोल और पीला भी होगा। इसमें भी एक कैपिटल आर है और कैपिटल वाई, तो इसको हम लोग देख करके गोल पीला, और यहाँ पर भी कैपिटल आर और कैपिटल वाई हैं तो गोल पीला। इधर से बढ़े, अब मैं जैसे बताया था कि इधर वाला सेम होता है ये, तो सेम वही है, इसको भी लिखते जाएंगे। ये हो गया गोल पीला, ये हो गया गोल पीला और लास्ट वाला भी हो जाएगा गोल पीला। अब इसके पास आते हैं, दोनों कैपिटल आर हैं और स्मॉल वाई हैं, तो कैपिटल आर के लिए हम लोग डाल देंगे गोल, लेकिन स्मॉल वाई है तो स्मॉल वाई होता है हरा, तो ये हो गया गोल हरा। लेकिन ये दोनों एक कैपिटल आर और कैपिटल वाई हो गए तो पुनः ये गोल पीला, और ये वाला एक कैपिटल आर है इसलिए इसको भी कहेंगे गोल और हरा। ऐसा ही इस लाइन में भी शो होगा, तो इसको लिख देंगे हम लोग, ये कैपिटल है तो गोल पीला और ये हो जाएगा गोल हरा। इसको देखिए, ये दोनों small small R small R हैं लेकिन कैपिटल वाई है तो इसलिए हो जाएगा झुरीदार, इसको लिख लेंगे हम लोग झुरीदार और साथ ही हो जाएगा ये पीला। ये भी दिख रहा है दोनों स्मॉल हैं, स्मॉल आर है तो दोनों झुरीदार और कैपिटल वाई आ गया इसलिए यह भी पीला होगा, और ये वाला भी वही आ जाएगा आ जाएगा सेम झुरीदार और पीला। लास्ट वाला जो बचा ये हो जाएगा दोनों चारों, चूंकि दोनों आर स्मॉल है दोनों वाई भी स्मॉल हैं तो हम लोग इसको लिख देंगे झुरीदार और हरा।
तो इस तरीके से आप इस चेकर बोर्ड या जो पुनेट चार्ट हम लोग कहेंगे, इसमें आप इनको लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो जीनोटाइप है उसको देख देख करके उसका जो फिनोटाइप या लक्षण होगा उसको आसानी से इसमें लिख सकते हैं। अब आइए देखते हैं कि इसमें जो जीनोटाइप और फिनोटाइप होंगे वे क्या प्राप्त होंगे। तो पहले फिनोटाइप को देखते हैं। इसका फिनोटाइप में हमको सिर्फ लक्षणों को देखना है, हमको इसके जीन या कारक से मतलब नहीं है अभी। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं गोल पीला, एक लक्षण शो हो रहा है गोल पीला, इसको गिन लेंगे तो ये एक दो तीन चार, ये पाँच छः सात आठ और नौ, ये मिलता है टोटल नौ। इसी तरीके से आगे एक ठो गोल हरा दिख रहा है, ये संख्या में एक दो तीन है तो इनको तीन लिख दिए। और फिर ये झुरीदार और पीला बच गए, ये भी तीन है, तो ये हो गया झुरीदार पीला, इसकी संख्या भी तीन हो गया। और लास्ट में दिख रहा है एक झुरीदार और हरा, तो यहाँ पे झुरीदार हरा, इसका संख्या हो जाएगा एक। अर्थात यदि हम लोग देखें फिनोटाइप अनुपात, तो द्विसंकर का फिनोटाइप अनुपात हमको प्राप्त हुआ नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक। तो इसको विशेष ध्यान रखना है, कभी-कभी परीक्षाओं में इनको भी पूछा जाता है कि नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक क्रॉस किसे कहते हैं, तो आप आसानी से बता सकते हैं द्विसंकर क्रॉस को। अब इसका आगे देखते हैं इसका जीनोटाइप क्या होगा इसमें। तो जीनोटाइप के लिए हम सिर्फ इसके इन कारकों को देखेंगे, लक्षणों को हम उसमें नहीं काउंट करेंगे। तो इसमें इसके जीनों को देखते हैं या कारकों को कितने प्रकार के होंगे। तो पहला दिख रहा है हमको capital R capital R capital Y capital Y, ये और कहीं नहीं है, सिर्फ एक ठो है। मैं चिन्ह करते गया, यहाँ पे हो गया ये, तो ये हो गया एक। इसके बगल में देखिए इसको capital R capital R capital Y और स्मॉल वाई, ये इधर भी होता है और इधर भी होता है, तो ये हो गए दो। तीसरे नंबर में कैपिटल आर स्मॉल are और कैपिटल वाई कैपिटल वाई, ये भी दोनों साइड एक एक हैं, तो ये हो गया दो। और चौथे में आते हैं capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, ये एक यहाँ हो जाएगा, दो हो गया, ये तीन और ये चार, तो इसकी संख्या टोटल चार। अब आते हैं, ये हो गया इसके पास ये कैपिटल आर दो हो गए और दो ठो स्मॉल वाई। इसको देखिए ऐसा, ये सिर्फ अकेला दिख रहा है तो इसको लिख देंगे एक, ये भी हो गया। इसके पास आते हैं कैपिटल आर स्मॉल are और स्मॉल वाई स्मॉल वाई, इसका संख्या एक यहाँ पे दिख रहा है और एक यहाँ पे दिख रहा है, तो ये हो गया दो। अब बच गए ये चारों, इसमें से सभी अलग अलग हैं, ये दो हैं, ये एक है, तो ये इसको लिख लिए पहले small R small R capital Y capital Y, ये हो गया एक, और ये वाला small R small R capital Y small Y, ये हो गए ये दोनों, और लास्ट में बच गया small R small R small Y small Y, इसका संख्या मिला है एक। इस तरीके से आप जीनोटाइप अनुपात को भी लिख सकते हैं और यहाँ तक द्विसंकर क्रॉस है ये कंप्लीट होता है। आइए अब मेंडल के स्वतंत्र अपव्यूहन नियम को देखते हैं। इस नियम के अनुसार जब दो या दो से अधिक लक्षणों की वंशागति होती है तो उसके कारक ऐसा व्यवहार करते हैं मानो उनके बीच में कोई संबंध नहीं है, अर्थात ये एक दूसरे से बिल्कुल स्वतंत्र होते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जब लक्षणों की वंशागति होती है तो लक्षण एक दूसरे पर आधारित नहीं होते, ये लक्षण स्वतंत्र रूप से एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में वंशागत होते हैं। जैसे गोल लक्षण है ये पीले के साथ भी जा सकता है, गोल लक्षण हरे के साथ भी जा सकता है। उसी तरीके से झुर्रीदार वाला जो लक्षण है ये हरे के साथ भी जा सकता है और पीले के साथ भी जा सकता है। इसका उदाहरण हम लोग देखते हैं कि जब द्विसंकर क्रॉस में एफ टू पीढ़ी में हम देखेंगे तो हमको एफ टू पीढ़ी में क्या दिखाई देता है कि गोल के साथ पीला लक्षण भी प्राप्त हुआ है और गोल के साथ हरा लक्षण भी प्राप्त हुआ है। इसी तरीके से झुर्रीदार के साथ पीला लक्षण भी प्राप्त हुआ है और झुर्रीदार के साथ हरा लक्षण भी प्राप्त हुआ है। तो आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि ये जो लक्षण होते हैं या कारक होते हैं एक दूसरे से बिल्कुल स्वतंत्र होंगे। तो दोस्तों कैसा लगा है वीडियो? अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा दोस्तों के साथ शेयर करें।